आज दिनांक 6 दिसंबर 2020, वर्ग अष्टम, विषय संस्कृत, पाठ नौ, पाठ का नाम पर्वतारोहिणी अरुणिमा सिन्हा। अरुणिमा सिन्हा पढ़ाई होने जा रही है। यह आप लोग किताब निकालिए और किताब में पेज नंबर 66, 67 को देखिए। 66, 67 आपको इसमें पर्वतारोहिणी अरुणिमा सिन्हा की कीर्ति, उनकी उनकी जा उनके उनके उनकी जानकारी लेना, उनसे उनके गुण को उनकी जानकारी लेना ही पर्वतारोहिणी अरुणिमा सिन्हा का जो किताब में लिखा हुआ है, यह उद्देश्य है कि अरुणिमा सिन्हा एक महान महिला थी और उनके बारे में हमको किताब में लिखा हुआ है, संस्कृत में लिखा हुआ है। संस्कृत की हिंदी हम करने जा रहे हैं, आप लोग ध्यान दीजिए। जैसा कि मालूम होगा बच्चों, आप लोग को मालूम होगा कि आ के माउंट एवरेस्ट की चोटी पर, माउंट एवरेस्ट की चोटी पर सर्वप्रथम विकलांग महिला अरुणिमा सिन्हा ही एक ऐसी महिला थी जो झंडा फहराई थी, तिरंगा झंडा। तिरंगा झंडा फहराने वाली प्रथम महिला अरुणिमा सिन्हा थी। तो उसके उनके बारे में आप लोगों को जानकारी लेना है कि अरुणिमा सिन्हा की के बारे में। तो हम किताब पढ़ाने जा रहे हैं, आप लोग किताब को देखिए, हाँ वहाँ रखिए किताब को। दो आप लोग किताब को रीडिंग नहीं देते हैं, आप लोग किताब को रीडिंग दीजिए दो बार चार बार, तब उसका अर्थ अपने आप प्रकट हो जाएगा। मेहनत कीजिए। आप कहते हैं कि किताब पढ़ने नहीं आता है, किताब पढ़ने कैसे आएगा? जब मेहनत कीजिएगा तब न। मेहनत कीजिए, दो तीन बार रीडिंग दीजिए। देखिए हम पढ़ाने जा रहे हैं, आप हाथ रखिए उस पर। अरुणिमा सिन्हा अस्ति महिला सशक्तिकरण न सजीवित उदाहरण। अन्या महिला इदं प्रदर्शितं यत् जीवने उद्देशं यदि सुनिश्चितं तर्हि सफलतापि निश्चिता। अरुणिमा अस्ति दिव्यांग्या परन्तु दृढ़निश्चयेन सा विश्वस्य सर्वोच्च शिखरे माउंट एवरेस्ट इत्यस्मिन् पर्वतस्व विजय पताकम् आहो आरोहत्। सा प्रथमा भारतीया दिव्यांगा महिला पर्वतारोहिणी अस्ति। एकस्यां रेल दुर्घटनायां सा पदेन खंजा अभवत्।
देखिए सब शब्दार्थ लिखा हुआ है बच्चों, जैसे जीवित उदाहरणम है, जीवंत उदाहरण है ना। खंजा माने होता है लंगड़ी, माने दे कहा विकलांग को कहा जाता है। तो अरुणिमा सिन्हा एक ऐसी सशक्तिकरण महिला का एक जीवित उदाहरण है। यह महिला इनके जीवन का उद्देश्य कर्म ही था, जो कि मेहनत की, मेहनत से इन्हें सफलता मिली। अरुणिमा सिन्हा एक विकलांग महिला थी जो विश्व के सर्वोच्च शिखर माउंट एवरेस्ट की चोटी पर तिरंगा झंडा सर्वप्रथम फहराई थी। वह महिला भारतीय विकलांग महिला पर्वतारोहिणी के नाम से जानी जाती है। लेकिन ऐसी एक कस्याम रेल दुर्घटना, एक बार की बात है कि इन्हें रेल दुर्घटना में इन्हें पैर से, पैर का आघात, मतलब पैर जो है पैर कट गया ट्रेन, ट्रेन से, गाड़ी, गाड़ी से। और कैसे कटी इसका एक कहानी है जो आप लोग सुनिए। अरुणिमा सिन्हा जन्म उन्नीस सौ अठासी तमे ख्रीष्टाब्दे तमे भारते उत्तर प्रदेशे वत् स हस्तकन्दुकस्य विश्वस्य तस्य क्रीडिका आसीत्। दो हज़ार ग्यारह तमे ख्रीष्टाब्दे अप्रैल मासस्य एकादश दिनाङ्कं सा परीक्षायां सफलितुं सम्मिलितुं पद्महा पद्मावती एक्सप्रेस रेलयानं लक्ष्मणपुरतः देहली नगरं गच्छन्ती आसीत्। केचित् अपराधिनः तस्या स्वर्णस्य हारं लघु स्रोतं च हर्तुं प्रयत्नं कुर्वन्। अस्मिन् प्रयत्ने यदा ते असफला अभवन् तदा अरुणिमा चलाय चलायमानात् रेल यानात् बहिः अक्षिपन्। आपका ये सब शब्दार्थ को पढ़िएगा। शब्दार्थ है लक्ष्मणपुरतः लखनऊ को कहते हैं, है ना। कमर कटी भागम मने कमर का हिस्सा, आहतम मने घायल, ये सब शब्दार्थ है, इसको पढ़िए। अरुणिमा सिन्हा का जन्म जो है बच्चों उन्नीस सौ अठासी ईस्वी में भारत के, भारत राज्य के उत्तर प्रदेश राज्य में इनका जन्म हुआ था। वह क्रिकेट का खिलाड़ी थी। वह उन्हें दो हज़ार ग्यारह ईस्वी में वह जो है परीक्षा देने के लिए पद्मावती एक्सप्रेस से वह लखनऊ से दिल्ली जा रही थी। कहानी सुन लीजिए। जब दिल्ली जा रही थी तो कोई अपराधी ने ये सो ये हार जो पहने हुई थी ना, वो वह छीनना चाहे, चाहा।
लेकिन ये वह छीन नहीं सका, वह पराजित हुआ, लेकिन वह जो जो आप अपराधी था, वह अरुणिमा सिन्हा को ट्रेन पर, रेलगाड़ी पर से फेंक दिया, नीचे फेंक दिया। और रेलगाड़ी से जब नीचे फेंका गया, फेंके, फेंक दिया गया तो वह उसका, उनका पैर टूट गया, पैर कट गया ट्रेन से। और वह अस्याम दुर्घटनायाम तस्या शरीर कटिभागम मुद्रम चाहतम अभवत। इस दुर्घटना से उनके शरीर का कमर का हिस्सा जो है कट कर फेंका गया, कट गया। मने और स उत्थातुम असमर्थ आसी, वह उठने में भी असमर्थ थी, वह उठ नहीं सकी, कमर ही टूट गया, उसका पैर ही कट गया वहाँ से, तो कैसे उठेगी। वह बहुत गिरी हुई रही। सा संपूर्ण रात रहो भूमि पतिता, वह जो है पूरी रात जो है गिरी हुई रही, भूमि पर गिरी हुई रही। लहुआ स्कंधेषु रेलयानि आगच्छन्ति रेलयानं भूमौ पतिताया तस्यां वाम पादकर अकर्तव्यत रेलयानस घातेन दक्षिण पादमपि आहतम अभवत्। सा चेतना व्यवस्था गता कोऽपि तस्मा सहायतं न अकरोत्। वो रेल दुर्घटना से वह उनका कमर का हिस्सा कट गया, वह अपंग हो गई, वह विकलांग हो गई और वह मूर्छित रही, कोई उठा भी नहीं, कोई उठा नहीं सका। लेकिन कुछ एक दो दिन के बाद जो है, एक दिन के बाद कोई सहायता करने के लिए आया। सहायताम बिना सहायताम बिना सा कष्टम अनुभवत, कोई सहायता नहीं कर रहा था, इसलिए उनको बहुत कष्ट अनुभव हुआ। अन्वेधु ग्राम वासना ताम बरेली नगर चिकित्सालय अन्यन, कुछ लोग ने बरेली नगर को जो, जो, जो लोग कुछ लोग देखे तो ग्रामवासी लोग, बरेली के नगरवासी लोग जब देखे ट्रेन से पटरी पर से जा रहे थे तो एकाएक नज़र पड़ा कि एक महिला जो है गिरी हुई है, पैर कटा हुआ है, कमर का हिस्सा कटा हुआ है, तो उसको गांव वाले सब पकड़ करके उनको बरेली नगर के चिकित्सालय अस्पताल में ले गया दिखाने, इलाज करने के लिए। तस्या जीवन सच्छा वाम पादम कर्तव्यम, उनकी रक्षा के लिए डॉक्टर ने उनका बायां पैर को काटना पड़ा। कनिचित दिनांतरे तस्या खंज पाद स्थाने ते कृत्रिम पादम अनुयोजन, और कुछ दिन के बाद वह जो है उनका पैर ठीक हुआ और उसको पैर में क्या लगाया गया, वो पैर तो समाप्त हो गया, कृत्रिम पादम मतलब नकली पैर लगाया गया।
इस प्रकार से बच्चों, जो महान पुरुष होते हैं उनको कष्ट ही कष्ट है। अब बताइए अरुणिमा सिन्हा किसको कितना भारी कष्ट हुआ, फिर भी देखिए इनकी, इनका गुण को आप आगे पढ़ाते पढ़ने जा रहे हैं, आप समझ ले जाइए। चिकित्सा काले सा निर्णयमकरोत् यत् पर्वतारोहिणी भविष्यामीति तस्या प्रेरणा स्रोतः क्रिकेट कीदक युवराज येन कर्कटरोगं स्वदृच्छा दृढं करोत्। इतन्या घटन्या प्रेरणा प्राप्त सा स्वलक्ष्यं माउंट एवरेस्टम् आरोहणं निश्चितं कुर्व कुर्व करत् अकरोत्। एतदर्थ सा उत्तरकस्यां स्थित्याम् इंस्टीट्यूट ऑफ माउंटेनियरिंग संस्थानां पर्वतारोहणस्य प्रशिक्षणं प्राप्तवती। एतदर्थ सा अपा भारतस्य प्रथम महिला पर्वतारोहिणी बछेन्द्री पालम् अपि सहायता चायत। जानते हो बच्चों कि चिकित्सा काल में, चिकित्सा के समय में भी वह घबराई नहीं। जब पर्वतारोहणी वह जो है उनसे हमको हाँ प्रेरणा लेनी चाहिए कि क्रिकेट की खिलाड़ी युवराज जो थे, जो इनका जो प्रेरणा दिए थे, वह कर्कट रोग से पीड़ित हुए, पीड़ित थे, फिर भी वह दम तक उनसे प्रेरणा लेकर जो है माउंट एवरेस्ट, ये जो है माउंट एवरेस्ट की चोटी पर झंडा फहराने का, तिरंगा झंडा फहराने का जो है एकदम ठान ली। और, और इंस्टीट्यूट ऑफ माउंटेनियरिंग संस्था ने पर्वतारोहण प्रशिक्षण, वहाँ जो है इंस्टीट्यूट ऑफ माउंटेनियरिंग संस्था का, का में पर्वतारोहण से प्रशिक्षण प्राप्त किया। ऐसे इसलिए भारत की प्रथम महिला पर्वतारोहिणी बछेंद्री पाल से भी ये इन्होंने सहायता मांगा और सहायता मांगने के बाद ही इन्हें इनको जो है पर्वतारोहिणी अरुणिमा सिन्हा सिन्हा माउंट एवरेस्ट की चोटी पर सर्वप्रथम झंडा फहराई, तिरंगा झंडा फहराई दी। कठिन संघर्ष कष्ट उपरांत 2013 तमे ख्रीष्टाब्दे मई मासस्य एक तारिका माउंट एवरेस्ट में बहुत कठिन संघर्ष के बाद 2013 ईस्वी में मई महीना में के में ही माउंट एवरेस्ट की चोटी पर इन्होंने तिरंगा झंडा फहराई। इस प्रकार से तस्या जीवनम लक्षणम विश्व सप्त महाद्वीपम पर्वतानां शिखर विजय प्राप्ति अभी अस्ति स्वलक्ष्य सागर सरास्ति भात सर्व। इस प्रकार से बच्चों आप लोगों को इनसे प्रेरणा लेनी चाहिए कि लाख विपत्ति आ जाए, कठिनाई आ जाए, तो उसको कठिनाई को झेलना ही मनुष्य का प्रमुख लक्ष्य है।
अब देखिए, भारत सरकार ने भारत सर्व सरकार तस्या वीरता तत्पदम श्री इति उपाधि दत्तवान। भारत सरकार ने इन्हें वीरता का उपाधि, पद्मश्री का उपाधि प्राप्त इनको मिला। सुल्तानपुर पुर, सुल्तानपुर रत्न अवार्ड भी इन्हीं को मिला। पुरस्कार से अम्बेडकर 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 नगर रत्न पुरस्कार भी मिला इनको। कितना उपाधि इनको मिला? पद्मश्री, सुल्तानपुर रत्न अवार्ड, अम्बेडकर नगर रत्न पुरस्कार से ये अरुणिमा सिन्हा को सुशोभित किया गया। इस प्रकार से इयं वीरा महिला दिव्यांगना क्रीडकारम सहायता शहीद चंद्र आज़ाद विकलांग खेल अकादमी इति नाम्नि संस्थापम अपि चालयति। इस प्रकार से बच्चों, यह दिव्यांगना जो महिला है, इनकी सहायता के लिए शहीद चंद्रशेखर आज़ाद विकलांग खेल अकादमी के नाम से इनका संस्था अभी भी चल रहा है। अरुणिमा सिन्हा नाम देश इतिहास स्वर्णाक्षरम लिखतम। अरुणिमा सिन्हा का जो इस दे हमारे भारत के इतिहास में स्वर्ण अक्षरों से लिखने योग्य है। तस्या वीरता जना ताम शतवर्षाणि प्रियंती स्मारयन्ति। ऐसे ऐसे महान जो ऐसे ऐसे महान पुरुषों को जो है जब तक ये पृथ्वी रहेगा तब तक उनका नाम चलता रहेगा। और मैं आप लोगों को बच्चों, आप लोगों को यह शिक्षा ग्रहण करना चाहिए कि हम लोगों को भी कितनों भी कठिन परिस्थिति आ जाए, लेकिन सफलता भागना नहीं चाहिए। कठिनाई का, कठिनाइयों को भी झेलना चाहिए, कठिन परिस्थिति को भी झेलना चाहिए और तब तो हमें अवश्य सफलता मिलेगी। आप लोग भी मेहनत कीजिए, कठिन संघर्ष कीजिए, आपकी सफलता निश्चित है। आपको हम बहुत बहुत।